गूड मॉर्निंग स्टुडेंट आज क्लास नाइंद के लिए चत्वारो वेदा चतुर्था पार्ठ चत्वारो वेदा पार परांगे भारत बर्सा संस्कृतिक निधी सु वेदा प्रधान पदम धार्यंति भारत बर्स के संस्कृतिक नीधी में तार्था संस्कृतिक भंडार नीधी कार्थता भंडार या खाजाना संस्कृतिक खाजाना जो है वो बेद का परधान पद को धारन करता है संसारस उपलवद ग्रंथेशु ते एव प्राचीन तमास अंती संसार के उपलवध गरंथों में यह प्राचीन है भारतिया सर्वे अपी बेद संबंधेन गौर्वम और भवन्ति सभी भारतिये बेद के संबंध में गौर्व का अनुभव करते हैं ज्यानस प्रिया एव बेदों बर्तते ज्यान का पड़िया ही बेद है प्रस्तूत पाठ में मुख्छार बेदों को प्रति पाधित किया गया है दर्चाया दिखाया गया है अस्माकम प्राचिना संस्कृती बेदेशु सुरचिता वर्ते थे हमारी प्राचिन संस्कृती बेदों में सुरचित है संसार रष्चा प्राचिन तमम साहित्यम बेदेशु पुलब्यते संसार और संसार के प्राचिन साहित बेदों में पुलब्ध है सबसिंधो परुदेसे निवसंता रिस्याता ततकालिकम सरवं ग्यानम बेदरूपं धारियन सबसिंधो परुदेस में रहने वाले रिसी ततकालिक सभी ग्यान को बेदरूप में धारन करते हैं विशेश तो यग संचालना एक सफी बेदस चत्वारी रूपाने किर्थाने आसन विशेश कर यग चलाने के लिए एक ही बेद के चार रूप किये गये थे अतीर चत्वारों बेदा आहिती परंपरा प्रविता इसके चारों बेद ही परंपरा से परचली थे तेचा बेदा व सब्सक्राइब इसलिए इतिहास सग इतिहास को जानने वाले विद्वान उनके महत्रों को अधिक मानते हैं आयम देदो दस सू मंदलेशों भीधमान है सुक्ता नाम देवता हरिस्या चादान सी चा पिरतक संते सुक्तो के देवता चान अलग है संपुर्न रिग बेदे संपुर्न रिग बेदे 1028 सुक्त है दस हजार पांस सो बावन atan रेचह है रीचह इव मंत्रा आपी कथ्य थे रीचह ही मंत्र यह प्रात्ता कर सकते हैं रीच invited देबाना वा बबाएना अर्थम मंत्रा इती करमकानद उप्योग रिग बेद में देबताओं को भुलाने का मंत्र और करमकानद का उप्योग है यजुरुबेदा सुक्ल और किष्ण दो प्रकार की है प्राये सुक्ल यजुरुबेदा एब उत्तरभारते पर चलिता प्राये सुक्ल यजुरुबेद भी उत्तरभारते पर चलिता तस्मीन चत्वारिन सत अध्याया संती उनमें 40 अध्याय है अध्याय अनेकी गद पदात्मक मंत्रा संती उन अध्यायों में अनेको गदात्मक और पदात्मक मंत्र है तेशु मुख्यतो विवित कर्म संपादनाय विद्यो दर्शिता उनमें मुख रूप से बीवीन प्रकार के कर्म संपादन के लिए बिधी को दिखाया गया है एजुर वेदस अर्थ एव परतते यग वेदा एजुर वेद का ही अर्थ है यग वेद परचलित सुक्र एजुर वेदे परचलित ईजुक लिए जुरुबेद में 1975 मंत्र संक्रित है, एग्येवस्य वेदस ब्यापका परयोग है, और यग्य में बेद का ही ब्यापक परयोग है साम बेदह प्राय रिग बेदव स्ग्यात्म के मंत्रे संक्रित हैं तर्य वहान यग में समा हूता नाम करता था बुलाये हुए वहान यग में बुलाये हुए देवताओं को परसंद करना खुश करना मुहां येगी में बुलाए हुए देवताओं को परसंद करने का लच्छ है परसादनम्चा गाने भबती और खुस करना गान से होता है अतीव सामवेदस गाय का उद्वातारा कत्याते है इसलिए सामवेद के गाय को गाने योग या उद्विगार कहे जाते है भारतियम संगीतम सामवेद एव प्रारण होते है भारतिय संगीत सामवेद से ही प्रारण होते है सामवेदे सामवेद में 1875 मंत्र है सामवेदस चा पुरवार्चिक उत्रार्चिक भावयों विभक्त है साम बेद पुरवार्चिक और उत्रार्चिक भागों में विभक्त है अथर बेद लौकिक और वैग्यानिया कम चा विस्यम विसेशन धती अथर बेद लौकिक और वैग्यानिय के विसेशन को धारन करते है आयम बीन सती कांडे सु विभक्ता यह भीस कांडों में विभक्ता है परती कांडम चा सुक्तानी बर्तंते परती कांड में सुक्ते है सुक्ते सुचा रिग वेद वत्स मंत्रा संती सुक्तों में रिग वेद के समान मंत्र है संपुन अथर वेदे संपुन अथर बेद में 10-730 सुक्त हैं 5987 मंत्र हैं अत्र द्वाद से कांडे भूमी सुक्तम बर्तते यहां पारह में कांडे में भूमी सुक्त हैं यत्र मात्री भूमें अस्तूती विस्तारिन किरता जहां मात्री भूमी के अस्तूती विस्तार से किया गया है एते एव सर्वे बेदा मंत्रा नाम संकलन तुइन सहिता ये सभी बेद मंत्रों का संग्रही संगिता कहा गया है या संगिता कहे जाते हैं तद अंतरम तद ब्याख्या रूपानी ब्रहुनानी बहुनी बरतंते करमकांड परानी उसके बाद वह ब्याख्यारूप भ्रह्मनों के अनेको कर्मकांड में है सरवे अपी एते ये सभी बेद सहीताना बेद संगताओं में पिर्थक पिर्थक संति अलग-अलग किये गया है अपी चा और ही बेद नाम अंग रूपेन बेद अंग नाम के रूप में सिच्छा कल्प व्याकरन बिनरुप च्छंद जोतिस ये सभी बेद के अंग हैं जो साहित में अधिक प्रस्तुत पिये गया है सर्वम इदम मिलिक्वा या सवे मिलकर विसालम बैदिकम साहित के मिती बढ़ते थे विसाल बैदिक साहित के रूप में है धन्यवाद